Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं katlambe और इसकी रेसिपी बहुत आसान है फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है और ये छोले के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। तो इसके लिए ले लिया है हमने यहाँ पर 250 ग्राम मैदा और यहाँ पर आप चाहें तो गेहूँ का आटा भी प्रयोग कर सकते हैं, पर मैदे से ये बहुत ही crispy बन के तैयार होंगे। और साथ में लेंगे हम आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच कलौंजी और इन सबको हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे। जीरा को हमने यहाँ पर धुल करके प्रयोग किया है ताकि इसका फ्लेवर जो है आटे के अंदर अच्छे से आ जाए। और अब साथ में डालेंगे दो चम्मच घी और यहाँ पर घी का ही प्रयोग करना है, ऑयल का नहीं करेंगे। इससे इसका फ्लेवर और स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ पर एक कटोरी में दो चम्मच और घी हमने ले लिया है और इसमें मिलाएँगे दो चम्मच के करीब मैदा और इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे और इसे अभी हम साइड में रख देते हैं। अभी हम आटे को गूंदने की तैयारी करते हैं। अब यहाँ पर आटे के अकॉर्डिंग ही नमक ऐड करेंगे। जितना आटा है आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग नमक यहाँ पर ऐड करें। आटे को गूंदने से पहले सारी चीज़ों को हम हाथ से पहले मसल मसल करके मिक्स करेंगे ताकि मसाले और घी अच्छे से आटे के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए और फ्लेवर अच्छी तरह से इन्हेंस हो जाए। तो इस तरह से करके तैयार कर लेंगे और इसको तब तक तैयार करेंगे कि हाथ से हम चेक कर लेंगे कि इसका लड्डू बन रहा है या नहीं। तो ये देखिए पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अब हम इसे भूनेंगे पानी से।
अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि यहाँ पर हम गुनगुने पानी का यूज़ करेंगे और आटे का डो लगाएँगे। और जिस तरह से हम गेहूँ के आटे का डो लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से इसका डो हमें तैयार करना है। और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हम मिक्स करते जाएँगे और इसका एक मुलायम डो तैयार कर लेंगे।
आटा यहाँ पर बहुत ज़्यादा सख्त या बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है। और देखिए हमारा डो लगभग तैयार हो गया है और बिल्कुल इसी तरह से ये चाहिए। तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं और तब तक दूसरा काम कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो घी में हमने मैदा डाला था ना, तो इसको अच्छे से फेंट करके एक पेस्ट जैसा तैयार कर लेंगे। और अब हमारा इधर डो भी तैयार हो गया है, अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो इसको इस तरह से मसल लेंगे एक बार।
अब हम रोटियाँ बनाने के लिए जिस तरह से लोइयों को तोड़ते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से तीन से चार लोइयाँ हम यहाँ पर तैयार कर लेंगे एक बार में। अब सारे लोइयों के पेड़े इस तरह से बना करके हमने तैयार कर लिए हैं। हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। अब चारों लोइयों को रोटी के शेप में इस तरह से हम तैयार कर लेंगे बारी बारी से। जैसे रोटियाँ हम बेलते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें बेलना है। तो यहाँ पर हमने सारी रोटियों को अच्छे से बेल करके तैयार कर लिया है। देखिए इस तरह से हमारी चार रोटियाँ तैयार हो गई हैं। और अब हम इसके ऊपर क्या करेंगे, जो पेस्ट हमने तैयार किया था घी का, वो लगाएँगे।
यहाँ पर सबसे पहले एक रोटी रखेंगे, उसके बाद हाथों की सहायता से हम इसे फैला देंगे जो पेस्ट तैयार किया है। फिर दूसरी रोटी रखेंगे, फिर दूसरी रोटी के ऊपर भी हम इस पेस्ट को लगाएँगे, फिर तीसरी रोटी रखेंगे, इसके ऊपर भी उस पेस्ट को लगाएँगे और इसके बाद हम डालेंगे चौथी रोटी और इसको हाथों की सहायता से हम फैलाते जाएँगे इस तरह से। पहले हाथों की सहायता से फैलाएँगे, उसके बाद बेलन की सहायता से इसे हम थोड़े चौड़े शेप में बेल लेंगे, थोड़ा और पतला कर लेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। देखिए हमारे चकले के साइज़ का ये रोटी तैयार हो गया है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा फैला करके बेल लेंगे।
तो अब रोटी हमारी पूरी तरह से ये तैयार है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे फिर से वो घी वाला पेस्ट। तो अच्छी तरह से इसके ऊपर पेस्ट को फैला लेंगे पहले। और अब इसको एक किनारे से पकड़ करके हम टाइट रोल बनाएंगे। इस तरह से टाइट रोल बनाते जाएंगे, अंदर ढीला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल टाइट रोल तैयार करेंगे। अब हमारा ये रोल भी तैयार हो गया और इसको हाथों की सहायता से इस तरह से थोड़ा सा प्रेशर दे करके रोल कर लेंगे अच्छे से। और अब हम इसको कट लगाएंगे चाकू की सहायता से और जितनी साइज़ की हमें पूड़ियाँ चाहिए इसकी बिल्कुल उसी तरह से कट लगाएंगे, छोटी बड़ी जिस साइज़ की भी आपको चाहिए। तो इस तरह से हमने इस पर कट लगा लिया है। पाँच से सात जो लोइयाँ हैं तैयार होंगी हमारी इससे। कटी हुई लोइयों को पेड़े का शेप दे देंगे इस तरह से। अब इन सारी लोइयों को हम पूड़ी का शेप दे देंगे, बिल्कुल जितनी छोटी बड़ी आपको चाहिए उस हिसाब से इनका शेप हम रखेंगे। तो सारी पूड़ियाँ हमारी तैयार हो गई इन लोइयों की।
यहाँ पर कढ़ाई में तेल हमने गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था और ये गर्म हो चुका है। आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से रेडी है तलने के लिए। अब हम डालेंगे इसके अंदर पूड़ी को और इसे आराम से चलाते हुए फ्राई करेंगे। और ये फूलती नहीं है पूड़ियाँ, बस इनको फ्राई करना है और ये अंदर से अच्छी तरह से कुक भी हो जाती हैं। तो इस तरह से हिलाते हुए, थोड़ा सा प्रेशर देते हुए हम इसको कुक करेंगे। देखिए, जब हम प्रेशर देंगे ना तो इस तरह से इसके लच्छे खुलने लगते हैं और ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है फ्रेंड्स और खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट लगेगा। तो इस तरह से हम इसको ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे।
और ये देखिए, हमारी जो katlambe है ना, वो अच्छी तरह से ब्राउन हो चुकी है और ये रेडी भी हो चुकी है और हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही तलना है। तो इस बात का ध्यान रखें और ये हमारा तैयार हो गया तो इसको हम निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सारे katlambe को तल लेंगे। अब सारे katlambe हमारे बन कर के रेडी हो गए हैं
और कुछ इस तरह से तैयार हो गए हमारे katlambe. और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छी तरह से ये तैयार हुआ है लच्छों के साथ। और ये छोले के साथ बहुत ही tasty लगते हैं फ्रेंड्स। एक मैं तोड़ करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना crispy बना है, आप देखने से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। और आवाज़ तो मैं सुना नहीं सकती, पर आपको देख करके अंदाज़ा लग गया होगा ये कितने crispy बने हैं। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करें इस तरह से ये रेसिपी। और छोले की रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और ये अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you.